Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अप्रैल में आपको कौन कौन से प्लांट नर्सरी में मिल सकते हैं, कुछ एक परमानेंट प्लांट्स के नेम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, प्राइस भी बताऊंगी, केयर टिप्स भी बताऊंगी और उन प्लांट को आप कैसे ग्रो कर सकते हो ये भी आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट आप मेरे सामने देख रहे हो टेक्सास सेज। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, ना सर्दी में ख़राब होता ना गर्मी में ख़राब होता। मौसम ठंडा रहेगा तो फूलों की बहार इस पर आएगी। पत्तियों से ज़्यादा फूल होते हैं, फूलों के साइज़ थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन ओनली आपको फोर्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाएगा। आप इसको अभी कटिंग से अपने घर पर भी तैयार कर सकते हो और जैसे जैसे बारिश आती रहती है तो इस प्लांट पर फूल भी ज़्यादा से ज़्यादा आते रहते हैं। इसकी पत्तियों का कलर भी वाइट होता है जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। पिंक कलर के फ्लावर है मेरे पास ये प्लांट, लेकिन आपको और भी कलर में इसमें नर्सरी में मिल जाते हैं। पंद्रह से बीस दिन में डीएपी के कुछ दाने ज़रूर डाला करें। नेक्स्ट हमारा मदर ऑफ थाउजेंड प्लांट, ये भी एक परमानेंट प्लांट है और काफ़ी हार्डी प्लांट है। इसकी एक एक पत्ती से आप न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है। ये एक सकुलेंट प्लांट रहता है तो आपको इसमें पानी कम डालना होता है। इसकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं डिफरेंट डिफरेंट। आप इसको धूप में भी रख सकते हो, छाया में भी रख सकते हो, हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो, नॉर्मल छोटे से छोटे पॉट में पाँच से छः इंच के पॉट में भी ग्रो कर सकते हो। देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और जिस जगह पत्ती गिरती है वहीं पर इसका न्यू प्लांट तैयार हो जाता है। ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ती है, ना पानी वगैरह फर्टिलाइज़र वगैरह, इसमें बिल्कुल केयर जीरो केयर वाला प्लांट है आपके पास अगर इसको रखना है तो। ये प्लांट में आपको क्या करना है, महीने में सिर्फ एक बार सीविड फर्टिलाइज़र होता है जो कि ऑर्गेनिक रहता है, आपको उसे डालना है। सो नेक्स्ट है हमारा फर्न, बोस्टन फर्न बोलते हैं इसको। इसकी भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। इसकी पत्तियां जो होती हैं इनमें अलग अलग शेप के आपको मिल जाती हैं। इसके पास से बहुत सारे बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, तो आप इन्हीं को निकाल कर अभी अपने न्यू न्यू पॉट तैयार कर सकते हो। बोस्टन फर्न एक परमानेंट प्लांट है, आप इसको हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो, नॉर्मल पॉट में भी। फिफ्टी से सिक्सटी रुपीज़ का इजी आपको नर्सरी में मिल जाता है, ज़्यादा महंगा नहीं होता। इसमें आपको पा, पानी खाद टाइम टाइम पर डालते रहना है, पंद्रह से बीस दिन में एक बार ज़रूर। इसमें आपको सिर्फ वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद ही डालने की ज़रूरत पड़ेगी, हैवी खाद डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसे कि D A P, N P K वगैरह होते हैं।
सो नेक्स्ट प्लांट है हमारा मैक्सिकन पिटोनिया। पिटोनिया भी एक परमानेंट प्लांट है और इसके फूलों के कलर बहुत सारे मिलते हैं। इसी के ऊपर इसका बीज बनता है। बीज जिस जगह पर भी गिरता रहता है वहीं पर इसके न्यू प्लांट तैयार होते रहते हैं। एक पोट में ही देखिए आप कितने सारे प्लांट ग्रो हो रखे हैं और वो भी खुद से, क्योंकि यहाँ पर इसका बीज गिरा हुआ है और अभी इनका ग्रोइंग सीजन है। आप अभी इनको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हो और बीजों से भी ग्रो कर सकते हो। पूरा दिन की धूप में रखा जाने वाला प्लांट है। ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का ये आपको नर्सरी में मिल जाता है। इसमें आपको वाइट कलर मिलता है, पिंक मिलता है, येलो मिलता है। मेरे पास इसके दो कलर हैं, पर्पल है और वाइट है। आप इसको चाहो तो हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो क्योंकि इसकी जड़ें ज़्यादा नहीं फैलती हैं, प्लांट भी छोटा ही रहता है और फूल इस पर भर भर के आते हैं। पर्पल कलर के फ्लावर इसके देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और काफ़ी लॉन्ग टाइम प्लांट चलने वाला है ये। सो नेक्स्ट है हमारा रियो प्लांट। रियो प्लांट भी आपको ओनली ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है। इसको बोट लिली भी बोला जाता है। इसकी भी बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलती है। कोई की पत्तियों का साइज़ छोटा होता है, किसी की पत्तियों का साइज़ बड़ा होता है और इस पर फूल भी खिलते हैं। इसके पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, आप उनको निकाल कर अपने अलग-अलग न्यू पोट भी तैयार कर सकते हो। ये धूप में भी ग्रो कर जाता है और छाया में भी ग्रो कर जाता है। प्लांट देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है क्योंकि ऊपर की साइड से पत्तियाँ ग्रीन रहती हैं और नीचे की साइड से पर्पल रहती हैं, तो काफ़ी अट्रैक्टिव सा प्लांट रहता है। डेकोरेट के पर्पज़ से बेस्ट प्लांट है। बिल्कुल कम केयर चाहिए होती है। सर्दी हो गर्मी हो कभी ख़राब नहीं होता। सर्दियों में थोड़ी बहुत पत्तियां पीली होंगी, अदरवाइज़ तो प्लांट आपका बिल्कुल सेफ रहेगा। बस पंद्रह से बीस दिन में गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट डालते रहिए। नेक्स्ट हमारा स्पाइडर प्लांट, ये भी बहुत ज़्यादा फैलता है और परमानेंट रहता है। सर्दी हो गर्मी हो जल्दी से नहीं ख़राब होता और आपको पूरे साल ही ये नर्सरी में देखने को मिलता है। ओनली फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का मिल जाएगा। इसके एक प्लांट से आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। इसके पास से जो छोटे-छोटे रनर निकलते हैं ना, उन्हीं से इसका न्यू प्लांट तैयार होता है। आप इनको पानी में भी ग्रो कर सकते हो, मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो, हैंगिंग पॉट में भी लगाइए और धूप में रखिए, छाया में रखिए, नहीं ख़राब होने वाला। क्या किया करें कि पंद्रह से बीस दिन में एक बार गोबर की खाद को लें और उसको पानी में भिगा कर रख दें एक दिन के लिए, और नेक्स्ट डे अपने प्लांट की जड़ों में थोड़ा-थोड़ा करके डाल दीजिए। आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत ही बढ़िया होगी, फूल भी आएंगे जो फूलों वाले प्लांट होंगे और जिनको ग्रीनरी सिर्फ नाइट्रोजन चाहिए होता है उन प्लांट की ग्रोथ तो आपके डबल हो जाएगी। यहाँ पर हमारा अगेव प्लांट है। अगेव भी काफ़ी हार्डी और परमानेंट प्लांट होता है। इस टाइम आपको इजी ये नर्सरी में देखने को मिलता है। ये प्लांट आपको वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है, लेकिन आप एक प्लांट से इसके ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हो। इसके पास से बेबी प्लांट निकलते हैं, उन्हीं को निकाल निकाल कर अपने न्यू पोट तैयार कर दीजिए, जैसे मैंने किए हुए हैं। मैंने ये सभी पोट अपने सिर्फ एक प्लांट से तैयार किए थे और कितने सारे हो गए हैं। पूरा दिन की धूप में रखिए, डेकोरेट के पर्पज़ से बेस्ट प्लांट है।
और केयर बिल्कुल ज़ीरो चाहिए होती है। करना क्या है, महीने में सिर्फ एक बार। इस प्लांट के नीचे गुड़ाई नहीं होती है क्योंकि इसमें कांटे होते हैं, और महीने में एक बार आपको वर्मी कंपोस्ट इनमें डाल देना है, उसी से इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। इसके अलावा मैं अपने इस प्लांट में कोई खाद नहीं डालती हूँ। हाँ, मैं पानी अच्छे से शावर करके डालती रहती हूँ हर रोज़। नेक्स्ट हमारा विंका प्लांट है। विंका ओनली फिफ्टीन रुपीज़ के आपको मिलते हैं और इनकी कई तरह की वैरायटी होती हैं, देसी भी होते हैं, हाइब्रिड भी होते हैं, सदाबहार भी इनको बोला जाता है क्योंकि ये पूरे साल ही हमारे गार्डन में रहते हैं और नर्सरी में भी आपको सर्दी में भी मिलते हैं, गर्मियों में भी मिलते हैं। इनको बीजों से और कटिंग से ग्रो करना आसान रहता है, आप चाहो तो अपने घर पर भी तैयार कर सकते हो। इन प्लांट में आपको ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी है। अगर ओवर वाटरिंग हो जाती है तो ये बहुत जल्दी फंगस की वजह से मर जाते हैं। पूरा दिन की धूप में रखिए, तीन से चार घंटे की धूप में रखिए। बालकनी गार्डन के लिए भी बेस्ट प्लांट है और इनके कलर भी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे। मुझे पर्सनली ये प्लांट बहुत पसंद है। पंद्रह से बीस दिन में आठ इंच के पोट में सिर्फ आधा चम्मच डीएपी डालिए, उसी से बहुत अच्छे फूल आने वाले हैं आपके प्लांट पर। यहाँ पर हमारा सुदर्शन प्लांट है। सुदर्शन प्लांट आपको फिफ्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है, लेकिन परमानेंट प्लांट है और इसके पास से भी बेबी प्लांट निकलते हैं, तो ये भी आपको नर्सरी में इजी टू मिल जाएगा किसी भी मौसम में। आप इसको इस मौसम में लगाओगे तो ग्रोथ अच्छी होगी क्योंकि सर्दियों में इसकी कुछ पत्तियां पीली होकर गिर जाती हैं जो कि पुरानी होती हैं। मैंने इसको पूरा दिन की धूप में रखा हुआ है, दस इंच के पोट में लगाया हुआ है, कुंडे टाइप के पोट में, क्योंकि ग्रोथ इसकी काफ़ी अच्छी निकलती है और बार-बार हम इसकी रिपोर्टिंग वगैरह नहीं कर सकते। तो आप चाहो तो दस इंच के पोट में एक बार में ही लगा सकते हो। आठ इंच का पोट भी इसके लिए इनफ रहता है। सो नेक्स्ट है हमारा पत्थर चट्टा। पत्थर चट्टा भी आपको पूरे साल नर्सरी में देखने को मिलते हैं और ये काफ़ी हार्डी प्लांट रहता है। इस ये एक मेडिसिनल हब प्लांट है। किसी को पथरी होती है या फिर बहुत सारे रोग होते हैं तो उनमें भी इसका यूज़ किया जाता है। बोलते हैं कि अगर पथरी है और इसका काढ़ा बनाकर पिएंगे तो पथरी को ये निकालने में काफ़ी हद तक हेल्प करता है। सो आप पत्थर चट्टा को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो, डेकोरेट के पर्पज़ से भी और दवाई के पर्पज़ से भी। ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है। छोटी से छोटी कटिंग से आप इसको अपने घर पर भी तैयार कर सकते हो। ये एक सकुलेंट प्लांट होता है तो आपको इसमें पानी कम डालना होता है। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डालोगे तो इसमें ब्लैक कलर की फंगस लगती है, जिसकी वजह से इसकी पत्तियां धीरे-धीरे गलकर ख़राब होना लग जाती हैं, होने लग जाती हैं। सो नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर purple heart. Purple heart plant देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है क्योंकि इसकी पर्पल कलर की पत्तियां होती हैं और उन्हीं के टॉप पर छोटे-छोटे इसके फूल भी खिलते हैं। मेरे पास ये पिंक कलर के फ्लावर वाला है, इसमें आपको अलग-अलग कलर भी मिलते हैं। ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का ये नर्सरी में आपको इजी मिल जाएगा। परमानेंट प्लांट है, आप इसको हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो, प्लास्टिक बोतल में भी।
पूरा दिन की धूप में रखिए, छाया में रखिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होता, जीरो केयर चाहिए होती है इस प्लांट को। White velvet plant, white velvet भी बोल सकते हैं, वाइट गोसमोर भी बोल सकते हैं। ये भी काफ़ी हार्डी और परमानेंट प्लांट है। इसको हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो और नॉर्मल पॉट में भी ये प्लांट आपको 50 से 60 रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर किया करें। मिलते हैं नेक्स्ट एक बढ़िया सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।